Welcome student तो यहाँ पे हमारे पास एक AIEEE two thousand three का एक क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखो when during electrolysis of solution of AgNO3 9650 coulomb of charge pass through the electroplating bath the mass of silver deposited on cathode will be. तो यहाँ पे इलेक्ट्रोलिसिस किया हुआ है AgNO3 का 96500 कूलम इतना यहाँ पे चार्ज पास किया है तो कितना यहाँ पे सिल्वर डिपॉजिट हो जाएगा cathode के ऊपर, वो यहाँ पे समझना है। तो ओनली हाफ़ सेल रिएक्शन यहाँ पे हमें तो AgNO3 का सॉल्यूशन है मतलब इसके अंदर Ag plus रहेगा NO3 minus रहेगा H plus रहेगा OH माइनस रहेगा। तो इसमें से यहाँ पे हमें किसका रिडक्शन करना है, जिसका रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा है। तो किसका रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा है, H plus और Ag plus में Ag plus का रिडक्शन ज़्यादा है। और फिलहाल यहाँ पे बोला गया है कि Ag का रिडक्शन होना है, तो आपको बाकी कुछ सोचना ही नहीं, तो खाली Ag को यहाँ पे पकड़ना है, Ag plus को। चलो रिडक्शन वाली रिएक्शन लिखेंगे। देखो अभी यहाँ पे Ag plus plus one mole electron it gives Ag। तो यहाँ पे एक बात समझ में आ रहा है, एक मोल इलेक्ट्रॉन यहाँ पे क्या हो रहा है, गेन हो रहा है। एक मोल इलेक्ट्रॉन मतलब यहाँ पे एक फैराडे, तो एक फैराडे जब गेन हो जाएगा तो यहाँ पे Ag का एक मोल मिलेगा, एक मोल Ag मिलेगा। देखो तो यहाँ पे एक मोल Ag मतलब 108 ग्राम इतना Ag यहाँ पे मिल रहा है हमें, समझ रहे हैं ना। तो फिर यहाँ पे हमारे पास कितना यहाँ पे फैराडे है वो यहाँ पे हमें समझना पड़ेगा, समझ रहे हैं ना। तो हमारे पास यहाँ पे फैराडे कितना है, कूलम के अंदर दिया है तो इसको फैराडे के अंदर कन्वर्ट करेंगे। तो यहाँ पे 9650 इतना हमारे पास कूलम है, तो इसको 9650 0 से यहाँ पे डिवाइड करेंगे तो ये फैराडे में आएगा। तो यहाँ पे कितना ग्राम यहाँ पे Ag डिपॉजिट हो जाएगा वो यहाँ पे हमें कैलकुलेशन में आएगा। तो चलो यहाँ पे हम कैलकुलेशन करेंगे। अभी यहाँ पे ये जो कैलकुलेशन आ रहा है कितना, 0.1 फैराडे, तो 0.1 फैराडे पे यहाँ पे खाली एक पॉइंट इधर शिफ्ट करना है तो 10.8 इतना ग्राम यहाँ पे क्या हो जाएगा, Ag डिपॉजिट हो जाएगा। तो फिलहाल यहाँ पे हमारा जो आंसर बनने वाला है वो यहाँ पे 8.10.8 यहाँ पे आंसर बनेगा। दूसरा भी तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं। देखो दूसरा तरीका क्या है, Ag प्लस का यहाँ पे Ag हो रहा है मतलब जीरो का प्लस वन का जीरो हो रहा है। तो यहाँ पे एन फैक्टर की बात करें तो यहाँ पे एन फैक्टर रहेगा, एन फैक्टर रहेगा वन, तो इक्वालेंट वेट यहाँ पे कितना आएगा, यहाँ पे इक्वालेंट वेट आएगा उसका atomic weight 108 divide by one. तो इसको फैराडेज फर्स्ट लॉ के अकॉर्डिंग सॉल्व करेंगे। क्योंकि यहाँ पे W कैलकुलेट करना है, इक्वालेंट वेट यहाँ पे हमने लिखा है 108 डिवाइड बाय वन और 96500 यहाँ पे, और ये चार्ज यहाँ पे 9650 है। तो यहाँ पे देखो क्या कैलकुलेशन आएगा, यहाँ पे W हमें यहाँ पे निकालना है, तो W यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, देखो 108 into nine six five zero divide by यहाँ पे 96500। तो ये कैलकुलेशन भी हमारा उतना ही आ रहा है 10.8 इतना ग्राम यहाँ पे Ag क्या हो जाएगा, डिपॉजिट हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या बनेगा, देखो यहाँ पे भी हमारा आंसर वही आ रहा था, यहाँ पे भी आंसर वही है, तो यहाँ पे हमारा answer number one is correct.